हेलो स्टूडेंट्स, आज 13 march 2019 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, डेली सबसे पहले करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरह के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी इस तरह का वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज के करंट अफेयर का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप daily current अफेयर का PDF हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के अंत में आपसे दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है और वीडियो देखने के बाद पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, 17 मार्च से निम्न में से किसके द्वारा नई दिल्ली में चौदहवें सी आई आई एग्जिम बैंक के सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो इस सम्मेलन का आयोजन कर रहा है केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्रालय। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। 17 मार्च से लेकर 19 मार्च तक इस सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा और ये चौदहवां सम्मेलन है, ये आपको ध्यान में रखना है। केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के मंत्री कौन है? सुरेश प्रभु हैं। इनके पास नागरिक उड्डयन मंत्रालय भी है। अब हम यहाँ पे सी आई आई और एग्जिम बैंक के बारे में जान लेते हैं। सी आई आई को ही हिंदी में भारतीय उद्योग परिसंघ बोलते हैं और इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म होता है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। इसकी स्थापना अठारह सौ पंचानवे में की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं राकेश भारती मित्तल और महानिदेशक हैं चंद्रजीत बनर्जी। एग्जिम बैंक के बारे में जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है एग्जिम का एक्सपोर्ट इंपोर्ट, ठीक है। तो ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है, आयात निर्यात बैंक है ये। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में इसके महानिदेशक हैं डेविड रस्किन्हा। अगला क्वेश्चन है, 11 मार्च को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने कहां पर multi barrel rocket launch system Pinaka का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? कहां पर? पोखरण रेंज में। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका। पोखरण रेंज जो है राजस्थान के जैसलमेर में है, ठीक है। तो यहीं पे इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है पिनाका का। और पिनाका का विकास किया है रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने, डीआरडीओ ने। अब हम यहाँ पे डीआरडीओ के बारे में जान लेते हैं। इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं जी सतीश रेड्डी। अगला क्वेश्चन है, 11 मार्च को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निम्न में से किसे पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया?
तो इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है बलवंत मोरेश्वर पुरंदरे को। Option C right answer. ये महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और इन्हें कला अभिनय के क्षेत्र में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्म विभूषण पुरस्कार जो है भारत का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान होता है। पहला होता है भारत रत्न। 11 मार्च को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने टोटल चौवन पद्म पुरस्कार दिए हैं। देखिए 2019 में टोटल 112 पद्म पुरस्कार दिए जाने हैं, ठीक है, जिसमें से चौवन को 11 मार्च को दिया गया, बाकी को बाकी अंठावन बच रहे हैं, उन्हें 16 मार्च को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पद्म पुरस्कार से सम्मानित करेंगे, ठीक है। तो कुल ग्यारह सौ, एक सौ बारह पद्म पुरस्कार दिए जा रहे हैं। इसमें से चार पुरस्कार जो हैं पद्म पद्म विभूषण दिए जा रहे हैं, चौदह पद्म भूषण पुरस्कार दिए जा रहे हैं और चौरानवे पद्मश्री पुरस्कार दिए जा रहे हैं। तो जितने लोगों को 2019 के लिए पद्म पुरस्कार दिया जा रहा है सबका लिस्ट है इस इमेज में। इस इमेज को मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दिया हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री सबका लिस्ट है यहाँ पर, आप एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा इसे। यहाँ से हर एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने Limca book of national record में जगह बनाने में सफलता पाई है? मेघा इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड ने। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। इस कंपनी ने एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी अपनी जगह बनाई है, ठीक है। सात महीने के रिकॉर्ड समय में पावर सब स्टेशन को पूरा करने की उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए इसे सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस यूनिवर्सिटी ने उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू को डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी की डिग्री से सम्मानित किया है? यूनिवर्सिटी ऑफ पीस ने इन्हें डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी की डिग्री से सम्मानित किया है। यह यूनिवर्सिटी जो है कोस्टा रिका का यूनिवर्सिटी है, सैन जोस में इन्हें सम्मानित किया गया है। हाल ही में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जो हैं दो लैटिन अमेरिकी कंट्री के दौरे पर थे, पराग्वे और कोस्टा रिका, ये भी ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में ओबीसी को 27% आरक्षण देने वाले अध्यादेश को राज्यपाल ने मंजूरी दे दी है? मध्य प्रदेश में। ऑप्शन बी राइट आंसर है। पहले मध्य प्रदेश में ओबीसी का आरक्षण 14% था, अब 13% बढ़ाकर 27% कर दिया गया है ओबीसी के लिए आरक्षण, ठीक है। इसी के साथ अब राज्य में कुल आरक्षण जो है तिरसठ प्रतिशत हो गया है। मध्य प्रदेश आंसर है, इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैप देखिए।
मध्य प्रदेश बिल्कुल बीच में है, आप देख सकते हैं, ये है मध्य प्रदेश। बीच में एक रेखा दिख रही है, सबसे पहले इसके बारे में जान लीजिए। ये है कर्क रेखा, भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इतने राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। और मध्य प्रदेश की सीमा जो है पाँच राज्यों से टच करती है, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र। गठन हुआ था एक नवंबर 1956 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरे नंबर पे, जनसंख्या की दृष्टि से पाँचवें नंबर पे है। साक्षरता दर है उनहत्तर दशमलव तीन दो प्रतिशत, लिंग अनुपात है नौ सौ इकतीस। कैपिटल है भोपाल, मुख्यमंत्री है कमलनाथ, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। लोकसभा सीट उनतीस, राज्यसभा सीट ग्यारह, विधानसभा सीट दो सौ तीस और जिलों की संख्या बावन है। मुख्य न्यायाधीश हैं एस के सेठ। लोक नृत्य है तेरताली, चारकुला तथा मटकी डांस। नेशनल पार्क है Bandhavgarh national park, Kanha national park, Panna national park, Satpura national park, Van Vihar national park, Pench national park, Madhav national park तथा डायनासोर नेशनल पार्क। बांध के बारे में बात करें तो इंदिरा सागर बांध, बारगी बांध, नर्मदा बांध तथा ओमकारेश्वर बांध, ये चारों बांध नर्मदा नदी पर हैं। गांधी सागर बांध है, ये चंबल नदी पर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस स्थान पर मिलने वाले मयूर गुड़ को हाल ही में भौगोलिक संकेत टैग मिला है? तो कहाँ पर मिलता है मयूर गुड़? इडुक्की में। इडुक्की जिला है, केरल का जिला है ये, ठीक है। ऑप्शन सी राइट आंसर है इसका। भौगोलिक संकेत जीआई, इसको इंग्लिश में जियोग्राफिकल इंडिकेशन बोलते हैं, ठीक है। जीआई टैग जो है उसी वस्तु को दिया जाता है जो किसी एक खास क्षेत्र में उसका उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फार्मास्यूटिकल मूल्य प्राधिकरण ने हाल ही में 390 गैर अनुसूचित कैंसर दवाओं के दाम में कितने प्रतिशत की कमी की है? कितना प्रतिशत? छियासी प्रतिशत की कमी की है इन दवाओं के दाम में, ठीक है। 390 गैर अनुसूचित कैंसर दवाओं के दाम में इतना प्रतिशत की कमी की गई है। इसी के साथ प्राधिकरण ने दवा निर्माताओं और अस्पतालों को ट्रेड मार्जिन फार्मूला के आधार पर कीमतों को संशोधित करने का आदेश दिया है। अगला क्वेश्चन है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा किस देश की महिला काने तनाका को विश्व की सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति के खिताब से नवाजा गया है?
तो ये किस देश की हैं? काने तनाका, ये जापान की हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका, ठीक है। जापान के लोग जो हैं बहुत ज़्यादा उम्र तक जीते हैं, ठीक है। ये काने तनाका इनका नाम है और ये जीवित हैं अभी। इनका जन्म जो हुआ था 1903 में इनका जन्म हुआ था, 1 जनवरी 1903 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था और ये अभी तक जिंदा है। इनकी उम्र है 116 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, अभिनेता से नेता बने कमल हासन की मक्कल नीति मय्यम पार्टी को आगामी लोकसभा चुनाव के लिए कौन सा चुनाव चिन्ह दिया गया है? तो इनका चुनाव चिन्ह क्या है? बैटरी टॉर्च इनका चुनाव चिन्ह है, ठीक है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। और इनके पार्टी का क्या नाम है ये आप ध्यान में रखिएगा, मक्कल नीति मय्यम, एम एन एम। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस कंपनी ने अगले तीन वर्षों में गणित, इंजीनियरिंग तथा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में एक मिलियन छात्राओं को प्रशिक्षित करने का निर्णय लिया है? आईबीएम ने। Option C right answer. IBM जो है भारत के एक मिलियन छात्राओं को प्रशिक्षित करेगा। आईबीएम जो है एक अमेरिकन टेक्नोलॉजी कंपनी है, ठीक है। आईबीएम का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। इसकी स्थापना 1911 में की गई थी। कंप्यूटर निर्माता कंपनी है ये, कंप्यूटर का निर्माण वगैरह करती है। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। वर्तमान में इसके चेयरमैन, प्रेसिडेंट एंड सीईओ तीनों पद इन्हीं के पास है, गिन्नी रोमेटी के पास। अगला क्वेश्चन है, 12 मार्च से कहां पर आहार अंतर्राष्ट्रीय खाद्य एवं आतिथ्य उत्सव का आयोजन शुरू हुआ है? नई दिल्ली में शुरू हुआ है। ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका, ठीक है। 12 मार्च से शुरू हुआ है और 16 मार्च तक इसका आयोजन किया जाएगा। और इस उत्सव का यह चौंतीसवां संस्करण है, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसमें अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन सहित 20 देश भाग ले रहे हैं। चलिए नई दिल्ली आंसर है, दिल्ली के बारे में जान लेते हैं। दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है और दो राज्यों से इसकी सीमा टच करती है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, गवर्नर हैं अनिल बैजल। क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरे नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से पहले नंबर पे है। साक्षरता दर है छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत, लिंग अनुपात है आठ सौ अड़सठ। मुख्य न्यायाधीश हैं राजेंद्र मेनन। लोकसभा सीट सात, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट सत्तर और जिलों की संख्या ग्यारह है। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। पसंद आया तो लाइक जरूर करना। अब चलिए कल के क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में राइस नॉलेज बैंक की शुरुआत की गई है? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, असम सही उत्तर था। दूसरा क्वेश्चन था, भारत की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? इस नदी का नाम है माही नदी। सभी लोगों ने आंसर सही दिया था।
अब चलिए आज का क्वेश्चन करता हूँ, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, 11 मार्च से विदेश सचिव विजय केशव गोखले किस देश के तीन दिवसीय दौरे पर हैं? दूसरा क्वेश्चन है, घुमुरा किस राज्य का लोक नृत्य है? दोनों का आंसर नीचे कमेंट में जरूर लिखिएगा। और जो लोग नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी इस तरह का वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।